इस वीडियो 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 रिए पर्चेप्टर 2 फॉर फ्रेंटस फ्रेंटस एक का नम था रखीर सिंग और दूसरे का नम था मैं रहराष हेख दोनों फ्रेंड्स बच्पन में एक साथ रहते थे दे यूज टू लिव इन इसलामाबाद कहां रहे थे वो इसलामाबाद में जहां रगवीर सिंग के फादर पोस्टेड थे फिर बाद में उनका ट्रांसफर हो जाता है और वो रगवीर सिंग न्यू डेली आ जाता है उसका बच्पन निकल जाता है फिर उसकी जॉब लग जाती है फिर एक दिन उसे स्काइप पर सोसल मीडिया था स्काइप होता है न स्काइप पर उसे उसका फ्रेंड महराच शेक मिलता है एक दूसर से बात करते हैं और उसे बातों बातों में पार्ट वन खत्म हो जाता है चले पार्ट टू स्टार्ट करते हैं ऑर वगवीर सिंग वट रगवीर सिंग सीगज मुझे विश्वास नहीं हो रा बचप्टन इसी को हम डेस्टिनी कहते हैं destiny का मतलब होता है बटा किस्मत बोलते है न किस्मत उसको बोलते हम destiny है न हमारी किस्मत में ऐसा है या ऐसा नहीं है तो उसको में बोलते है destiny okay महराथ शेख बोलता है मेन का मतलब होता है आप का मतलब क्या है मिस्टर सिंग सिंग कौन रगवीर सिंग रगवीर सिंग सेज मैं भी लोसी केंप के पास पोस्टेड हूँ ऐसा क्यों बोला उन्होंने क्योंकि थोड़ी देर पहले किसने बताया था महराथ शेख ने बताया था कि मैं लोसी केंप पर पोस्टेड हूँ तो रगवीर सिंग ने कहा कि यही तो किसमत है देखो मैं भी लोसी केंप पर पोस्टेड हूँ महराथ शेख सेज महराथ सेख बोलते है Our destinies are interwined जो हमारी destinies है हमारी किस्मत है वो एक दूसरे से क्या है interwind है interwind का मतलब होता है connected क्या होता है connected interwind means connected बदी nothing has changed कुछ भी बदला नहीं है this is a good chance to meet up ये मिलने का एक और नया मौका है रगवीर सिंग सेज रगवीर सिंग बोलते है yes महराज you are right हाँ महराज आप बिल्कुल सही हो our destinies are connected हमारी destinies आपस में connected है I'll update you on my schedule as soon as I receive it तो जैसे ही मुझे मेरा schedule receive होगा कि मुझे LOC पर जाना है तो मैं आपको बता दूँग अपडेट कर दूँगा let's meet up then चलिए फिर मिलते हैं महराज चेक says our reunion will be one of a kind वोंट इट ये exclusive है एक मात्र है वोंट इट क्या नहीं है हमारा reunion एक मात्र exclusive होगा एक अलगी प्रकार का होगा वोंट इट क्या ये नहीं होगा डगवीर सिंग सेज yes, it's sure विल ये वास्तविक होगा एसा ही होगा एक अलगी प्रकार का हमारा मिलना होगा मैसेज भी मुझे मैसेज करना about your schedule आपके schedule के बारे में as soon as you can जितना हो सके जितना जल्दी हो सके आप अपने schedule के बारे में मुझे message करना कौन बोलता है? रगवीर सिंग किस से? महराज शेक से? नौ महराज शेक से? शरली वेट फॉर मैसेज मेजर बख्का करूंगा आप मेरे मैसेज का वेट करना रगवीर सिंग से? यस कैप्टन हाँ कैप्टन मैं आपका वेट करूंगा आप आपके मिडल येर्स मिडल टाइम जो निकल गया उसको ये मिडल ये मिडल यहां लिख देता हूँ मिडल टाइम इसी का मिडल का ये और ये आपस में सरोनी में मिडल या इंटरवैनिंग जो बीच की येर्स हैं मैं उससे जब मिलूँगा तो मैं पूछूँँगा इन बीच के सालों में उसने क्या किया ये इन इंटरवैनिंग येर्स में उसने क्या किया आई वेटेट फॉर इस मैसेज मैंने उसके मैसेज का वेट किया फॉर अवीक लगवग एक वीक तक बट देर वोज नो रिप्लाई लेकिन कोई भी जवाब नहीं आया एक दिन मैं अपने फ्रेंड से स्काइब पर बात कर रहा था तो मैं महराज की प्रॉफाइल पर भी क्लिक किया अनफॉर्चुनेटली दुरभाग वश वो ओफलाइन था तो मैंने उसे मिलने के लिए मैसेज किया रखवीर सिंग क्या मैसेज किया आप यहाँ पर देखिए मैसेज दिया हुआ है meet me the day after tomorrow कल के बाद यानि परसों मुझे मिलो हुन यर्दा accommodation barracks accommodation barracks है accommodation barracks पेटा है अकलमोडेशन का मतलब होता है accommodation कमईस होता है जहाँ पर आप stay करते हैं जहां पर आप रुखते हैं वो barrack कहलाती है accommodation barrack in camp गड़ी गड़ी camp hope to see you soon उम्मीद करता हूँ आप जल्दी ही मुझे वहाँ मिलोगे चलिए आगे शुरू करते हैं there was no reply from him तो उससे कोई भी जवाब नहीं आया however हालंकि I was excited about our reunion हम मैं अपने reunion को लेकर बहुत ही ज़्यादा excited था and started counting the hours और मैंने घंटे गिनना शुरू कर दिया कब के लिए personally day after tomorrow के लिए the day arrived वो दिन भी आगया as I was stalling towards the meeting place तो मैं जा रहा था किस की तरफ जो meeting place है उसकी तरफ बढ़ रहा था आगे stalling मतलब बढ़ना जा रहा था lost in childhood memories और मैं अपनी जो बच्पन की यादे हैं memories और मैं खोया हुआ था when I heard footstep behind me तभी मैंने अपने पीछे footstep यानी पेरों की बात सुनी I turned मैं मुड़ा I couldn't believe my eyes मैं अपनी आखों पे विश्वास नहीं कर पा रहा था there he was और वो वहां था कौन his left arm in sling और वो अपना left arm sling कर रहा था यानी उपर उठा के आविवादन करना we stood for a moment हम एक moment के लिए एक पल के लिए तो खड़े रह गए each one taking in sight of other एक दूसरे को देखते देखते एक पल के लिए खड़े रह गए in army uniform क्योंकि वो भी army uniform में था और मैं भी army uniform में था the both of us grinning widely और हम दौनों क्या कर रहे थे grinning grinning का means होता है to smile to smile हम दौनों एक दूसरे को देख रहे थे और smile कर रहे थे मुस्कुरा रहे थे we saluted each other हमने एक दूसरे को salute किया आर्मी वाले salute करते हैं न वो महराच शीक ने का good evening major sing major sing good evening apologies मतलब माफी चाहता हूं for not replying your message आपकी message का reply नहीं किया इस वजह से I had an accident मेरा एक accident हुआ during training training के टाइम पर मेरे साथ कुछ accident हुआ and I have just been discharged from the army hospital और मैं अभी तुरंत army hospital से discharge हुआ हूँ it's nothing serious ऐसा कुछ serious नहीं था but I only just got a message और मुझे तुरंत ही तुमारा message मिला just in time थोड़े ही समय पहले तो इन्हों ने कहा कि मैं आपके message का reply नहीं कर पाया मैं उसके लिए आपके आपसे माफी चाहता हूँ लेकिन क्योंकि मेरे training के टाइम पर मेरे साथ कुछ accident हुआ था जिससे मैं army hospital में भरती हुआ था और वहां से अभी discharge हुआ हूँ रगवीर सिंग बोलते हैं good evening captain शेख चले आगे क्या होता है just scroll your page दूसरा page open करते हैं अब यहां देखते हैं देखे क्या होता है चले students महराज शेख महराज शेख बोलते हैं how are you buddy दोस्त आप कैसे हो it's been so long since we last meet हम जब पिछली बार में ले थे तब से बहुत समय हो गया you haven't changed at all आप बिलकुल बदले नहीं हो रगवीर सिंग बोले हैं yes महराज the last time I saw you जब मैंने पिछली बार आपको देखा था I told you मैंने बताया था that I will return to Islamabad every summer vacation कि मैं हर गर्मी की चुट्टियों में Islamabad आया करूंगा I apologize apologize मतलब मुझे माफी चाहिए that I broke my promise कि मैंने अपना वादा तोड़ दिया but I couldn't help it लेकिन मैं इसमें कुछ कर नहीं सकता था you know the situation between our nations आप जानते हो हमारे देशों के बीच में जो situation है जो इस्थती है उसकी बज़ए से मैं नहीं आ सका ना वाट मैराट शेक सेज़ मैराट शेक सेज़ दिर इस नो नीड टो क्लैरिफाइ अनिफिग किसी भी चीज का क्लैरिफाइ करने की कोई जरूरत नहीं है किसी भी चीज को साफ साफ बताने को जरूरत नहीं है it's good to see you आपको देखकर अच्छा लगा the uniform looks amazing on you और आपके जाल है एक फुटबाल का गेम हो जाए मैराट सेक वाओ डिडियो प्लैन सम्थिंग क्या आपने कुछ प्लैन कर रखा है लगवीर जिंग येस कैप्टन लेट्स कॉल आट और टीम्स चलिए हम अपनी अपनी टीम्स को बलाते हैं it's been such a long time since we played football together हमें football साथ-साथ खेले आज मैं आपको हरा दूँगा मैं जीत सकता हूं आपसे now that I see you have hurt your arm क्योंकि मुझे लग रहा है कि आपने आपने आम में जो आम मतलब हाथ में जो आपको चोट लगी है उसकी बज़े से मुझे ऐसा लग रहा है कि आज मैं आपको हरा दूँगा कौन बोलता है रगवीर सिं we all shook hands हम सबने आपस में हाथ मिलाया and the game began और फिर game start हो गया there were no guns किसी के पास कोई गन नहीं थी no bombs किसी के पास bombs नहीं थे no rifles no tips between us tips होते हैं बटा a fight जगडे अना बीच में आपस में कोई जगडे नहीं थे it was a moment of silver the khaki और ये khaki and brown uniform mixed together in a spirit of camera dairy and friendship अब यहां पर बोला गया है कि यह एक ऐसा moment था जहां पर खाकी और खाकी और दूसरी क्या color है let me check khaki and brown uniform khaki और brown uniform साथ में मिल गए थे कैसी spirit में किसकी spirit में मिल गए थे companionship camaraderie होती companionship यानी भाई-चारा एक दूसरे ऐसा लग रहे थे brotherhood दौनों में भाई-चारे का नाता हो ऐसा लग रहा था क्यों क्योंकि border पर हिंदुस्तान और पाकिस्तान की जब सैनिक रहते हैं तो एक दूसरे से जगडा होता रहता है लेकिन जब यह football match खेल रहे थे तब ऐसा कुछ नहीं था जो khaki Indian uniform है और जो brown uniform पाकिस्तान army की है दौनों आपस में बहुत अच्छी तरह मिल गए थे football game खिलते हुए अब मैं गोल कीपर था फिर भी महराज ने डैस्पाइट मतलब होता है के बावजूद भी उसकी जो आम थी वो injured थी चोटल थी उसके बावजूद भी flipped the ball उसने ball को flip किया यानि उचाला and score the winning goal और उसने winning goal score कर दिया जबकि मैं गोल की पर था और मैं नहीं रोक पाया I was so happy that I hugged him और जिससे कि मैं बहुत खुश था और मैंने उसको hug किया गले लगाया it was the best match ever यह सबसे अच्छा match था I was glad to see the love and humility between us मैं खुश था जो प्रेम और मानवता हमारे बीच में थी उसे देख कर the words of palm brown palm brown students यहाँ पर एक poet है जो poems लिखते है ना उसको poet बोलते है तो palm brown एक poet का नाम है came to my mind तो उसके came to mind as I hugged महराज at the end of the match जब मैंने महराज को गले से लगाया तो palm brown के कुछ सब्द मेरे दिमाग में आए तो वो क्या सब्द थे वो आपको देखो बेटा students यहाँ पर poem आपको दी हुई है नीचे in loneliness loneliness क्या होता है बेटा अकेला पन in sickness बीमारी in confusion आप किसी चीज़ को लेकर confusion दिमाग खराब है the mere knowledge of friendship makes it possible to endure mere knowledge mere का मतलब होता है only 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 क्या है आपकी अगर friendship है अगर आप किसी के बहुत अच्छे मित्र है तो आपकी जो मित्रता है न वो इसको possible कर देगी to endure endure मतलब होता है to bear bear का मतलब होता है tolerate tolerate मतलब सहन करना यानि आप अकेला पन बीमारी confusion आप के पास अगर friendship है अच्छे friends है तो आप इन सब को सहन कर सकते हो even if the friend is powerless to help चाहे बिसक आपका friend इन सब चीजों में powerless हो उसके अंदर वो आपको help नहीं कर सकता हो बट आपके पास आपका friend है तो आप इन सब को सहन कर जाओगे it is enough that they exist इतना ही काफी है कि they exist exist का मतलब वो हैं उनका होना ही काफी है friendship is not diminished by distance or time जो friendship है वो diminished नहीं होती diminished का मतलब होता है end एन मतलब खतम होना जो friendship है वो खतम नहीं होती distance से दूरियों से और समय से यानि आपको आपके friend के बीच में दूरियां हो जाएं और काफी समय तक आप दूर हो जाएं उससे जो मित्तरता है वो खतम नहीं होती friendship जो खतम नहीं होती हना time हो distance हो by imprisonment or war जेल हो जाएं युद्ध हो जाएं suffering और silence हो जाएं मतलब संकट में हो जाओ दौनों लोग शान्त हैं कोई मलब आपस में दूर दूर हैं चाहे कुछ भी हो जाएं इन सभी चीजों से friendship जो है end नहीं होती खतम नहीं होती चाहे युद्ध चल रहा हो war चल रहा हो कुछ भी चल रहा हो अब इससे यह पता चलता है कि जो friendship है वो roots है roots मतलब friendship की जड़े हैं वो बहुत ही घहरी है अना it is from these things that it flowers इन चीजों से यह कैसी बन जाती है एक fool की तरह दिखती है क्या friendship ओके students तो आपने यह वीडियो देखी आपको समझ में आया I hope you got it properly thanks for watching the video keep studying at your home and always love your parents thank you